हेलो दोस्तों तो दोस्तों आज अपन review करने वाले हैं the boys के सीज़न टू का। तो दोस्तों चलो अपन इसके पॉइंट वाइज review करेंगे, जिसमें अपन बात करेंगे कि the boys के सीज़न टू की स्टोरी कैसी है, परफॉर्मेंस कैसा है, क्लाइमैक्स कैसा है और ये सीज़न देखने लायक है कि नहीं। सबसे पहले स्टोरी की बात करें तो देखो, जो स्टोरी सीज़न वन में स्टार्ट होती है वही कंटिन्यू रहती है, जिसमें अपन को स्टार्टिंग के दो, दो एपिसोड में तो यही बत, बताते हैं कि बुचर कैसे बच गया और उसका आगे का प्लान क्या है, अपन को ये दिखाते हैं। फिर सीज़न सीज़न टू के एपिसोड थ्री फोर फाइव थोड़े वीक पड़ते हैं, बाकी एपिसोड सिक्स से वापस फुल मज़ा आना हो जाता चालू हो जाता है। मतलब अपन को the boys में दिखाया गया था कि हर सुपर हीरो अच्छा नहीं होता, जो मतलब अपने लिए नफ़रत पैदा हुई थी सीज़न वन में, वो नफ़रत सीज़न टू में अपन को और बढ़ जाती है। जो मतलब सुपर हीरो की डार्क साइड है अपन को वो और डिटेल में दिखाई जाती है ने मतलब फिर अपन को इस सीज़न में तो मतलब सुपर हीरो के लिए अपने अंदर हेट्स और बढ़ जाता है। और दोस्तों आपको सीज़न टू में ऐसा भी थोड़ा लगता है कि मतलब सीज़न वन के मुकाबले सीज़न टू की स्टोरी थोड़ी वीक पड़ गई है। हाँ सच में थोड़ी वीक पड़ जाती है, लेकिन जो मज़ा होता है ये देखने का वो मज़ा तो उतना बरकरार रहता ही है, लेकिन हाँ स्टोरी थोड़ी वीक पड़ जाती है, लेकिन फिर भी सब सही है। फिर बात करें परफॉर्मेंस की तो सीज़न टू में भी किस किसी कैरेक्टर को ज़्यादा बड़ा चढ़ा कर नहीं दिखाया गया है, सब नॉर्मल चलता है, बस उनके बारे में थोड़ा और डिटेल में दिखाया जाता है जो कि अच्छा है। लेकिन मैं पर्सनली बात करूं तो मुझे फ्रेंसी और किमिको का कैरेक्टर पर्सनली बहुत अच्छा लगा। मतलब उनका जो ये बैकग्राउंड में थोड़ी सिंपल सी रोमांटिक वाली लव स्टोरी चलती है, मासूम वाली, वो बहुत प्यारी लगती है, बहुत अच्छा लगता है। मतलब सीज़न वन में उनका थोड़ा सा रोल इतना कुछ खास नहीं लगा, फिर सीज़न टू में मतलब उनका रोमांटिकली जो कैरेक्टर है वो बढ़ाया जा रहा है जो कि बहुत अच्छा है। नहीं फिर मैं एक और कैरेक्टर की बात करूँगा, मुझे इसमें पर्सनली होमलैंडर की परफॉर्मेंस मतलब कुछ अलग ही लगती है यार। वो बंदा जिस तरह के एक्सप्रेशन देता है, जिस तरह का जिस तरह के लेवल का चुतिया पर पना दिखाया गया है इस कैरेक्टर में, सही में बहुत ही ज़्यादा अजीब ने अजीब भी लगता है ना अच्छा भी लगता है। ऐसा लगता है कि ये होमलैंडर वाला कैरेक्टर इसी कैरेक्टर के लिए बनाए थे। और फिर इसमें को इसमें एक और कैरेक्टर अच्छा लगता है वो यूई का, क्योंकि अपन मोस्टली अपने जैसे काफ़ी लड़के यूई से रिलेट कर पाते हैं जो लाइफ में थोड़े वीक पड़ जाते हैं अपनी पर्सनल प्रॉब्लम्स ने सब चीज़ों में, जिनको लोग कमज़ोर समझते हैं। फिर बात करें अपन क्लाइमैक्स की तो देखो इसका क्लाइमैक्स उतना ज़्यादा वो नहीं रहता कि आपको सीज़न थ्री के लिए बहुत ज़्यादा एक्साइट कर दे। इसका क्लाइमैक्स काफ़ी सिंपल रहता है, उल्टा आपको जो एक्साइटमेंट है वो कम कर देता है। मतलब आपकी जो सीज़न थ्री को लेकर उम्मीदें है कि अब सीज़न थ्री में क्या होगा, तो वो बहुत सारी एक्सपेक्टेशन नहीं रहती ना आपके अंदर वो वो एनर्जी नहीं रहती कि जल्दी से सीज़न थ्री देखना है। मतलब स्टोरी ने सब थोड़ा सीज़न टू में वीक पड़ जाता है, लेकिन देखने लायक तो है। पूरे सीज़न की बात करें तो देखो पूरा सीज़न में हाँ इस सीज़न में कुछ ज़्यादा मतलब स्टोरी वीक पड़ जाती है, क्लाइमैक्स भी अच्छा देखने नहीं मिलता, लेकिन फिर भी पूरा सीज़न देखने तो लायक है। अगर आपने सीज़न वन देखा है तो सीज़न टू में भी आपको मज़ा आएगा। तो दोस्तों अगर आपने ऑलमोस्ट तो सबने देख ही लिया होगा, लेकिन फिर भी नहीं देखा हो तो देख लेना। तो दोस्तों ये था अपना पर्सनल ओपिनियन और review. वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब। और दोस्तों ये review और ओपिनियन हमारे पर्सनल होते हैं तो कोई भी इसे दिल पे नहीं लेगा। बाकी मिलते हैं अगले वीडियो में।